नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका terrace Garden चैनल पर। तो दोस्तों, जून का महीना चल रहा है और गर्मियाँ बहुत ही ज़्यादा तेज़ हो रही हैं। तो दोस्तों, आज हम बातें करेंगे कि पॉट में हम कौन-कौन सी वो वाइन हैं जिन्हें लगा सकते हैं और पॉट में वो बहुत ही अच्छे से फ्लावर देती हैं, उनको ज़्यादा जगह की ज़रूरत नहीं होती है। तो दोस्तों, आज हम 10 के करीब आपको ऐसी वाइन के बारे में बताएँगे जो पॉट में बहुत ही ईज़िली चल जाती हैं। तो दोस्तों, उनमें से पहली वाइन है हमारी पैसीफ्लोरा की वाइन या फिर कृष्ण कमल राखी बेल। इसमें राखी के जैसा फ्लावर आता है, जैसे कि पहले बड़ी-बड़ी राखी चलती थी फोम वाली, तो वो उस तरह की इसमें जो है फ्लावर आता है, बहुत बड़े साइज़ का और बहुत सुंदर फ्लावर होता है। और कई कलर के जो है पैसी फ्लोरा के फ्लावर आते हैं। और आप देख सकते हैं ये पॉट में कितने अच्छे से चल रही है। और दोस्तों, अगला प्लांट है हमारा, मतलब वाइन है हमारी बोगनविला की वाइन। तो आप देख सकते हैं इसमें भी बहुत सुंदर कई तरह के फ्लावर आते हैं, कई कलर होते हैं, वैरायटी भी अलग-अलग होती है, डॉफ वैरायटी, लार्ज वैरायटी। और ये भी एक वाइन होती है और बहुत सुंदर और बहुत हार्डी ये वाइन होती है। इसको पॉट में लगा सकते हैं, ज़मीन में लगा सकते हैं, बहुत ही ईज़िली ये चल जाती है। और अगली वाइन है हमारी, इस वाइन का नाम है जो है चाइनीज़ मॉर्निंग ग्लोरी। और इसमें छोटे-छोटे फ्लावर आते हैं ब्लू कलर के। फ़िलहाल इसमें फ्लावर नहीं आए हुए हैं क्योंकि गर्मियाँ बहुत ही ज़्यादा तेज़ है। और दोस्तों, इसकी हमने अभी कुछ दिनों पहले ही कटाई छटाई कर दी थी क्योंकि ये वाइन दूसरे पौधों को जाकर, पौधों में जाकर है ना जो लिपट रही थी, इसलिए इसकी हमने कटाई छटाई अच्छे से कर दी है। और दोस्तों, अगली वाइन है हमारी जो है ब्लीडिंग हार्ट वाइन। तो आप देख सकते हैं इसमें बहुत सुंदर फ्लावर आते हैं नीचे की तरफ झुके हुए। और पॉट में लगाने के लिए बहुत ही बढ़िया वाइन होती है। और दोस्तों, इसका, इसको थोड़ा सा सहारा दे देंगे तो ये ऊपर की तरफ चढ़ जाती है। और आम, इस ये जो वाइन है ये विंटर सीजन में तो डोरमेंसी में चली जाती है, लेकिन समर सीजन में इसमें बहुत ही अच्छी ग्रोथ होती है। और अगली वाइन है हमारी मधुमालती की वाइन। तो आप देख सकते हैं ये वाइन वाली वैरायटी है। और एक इसमें जो है बुश वैरायटी भी आती है, बुश वैरायटी भी हमारे पास लगी हुई है। बहुत सुंदर फ्लावर आते हैं इसमें, वाइट कलर, पिंक कलर और इस इस तरह से डार्क पिंक और बेबी पिंक कलर के। और बहुत बढ़िया वाइन होती है और पॉट के लिए बहुत ही अच्छी वाइन है। इसमें बहुत सुंदर सुंदर बंच में फ्लावर आते हैं और हार्डी वाइन होती है। और दोस्तों, अगली वाइन है हमारी आलमांडा की वाइन। इसमें येलो कलर के फ्लावर आते हैं और एक पीच कलर के भी फ्लावर आते हैं। और तो आप इसको कटिंग से भी लगा सकते हैं। बहुत हार्डी वाइन होती है और पॉट में भी बहुत ईज़िली चल जाती है। तो आप देख सकते हैं हमारी ये वाइन जो है लगभग पाँच से छः साल पुरानी है। आप देखें इसका नीचे वाला जो मेन ब्रांच है कितने बड़े साइज़ की हो रही है और इसकी कटिंग लगा के मतलब कटिंग से भी हमने कई प्लांट बना लिए हैं और इसमें फ्लावर भी बहुत ज़्यादा आते हैं। और सिर्फ इसमें जब ज़्यादा सर्दियाँ पड़ती हैं तो कुछ दिनों के लिए इसमें फ्लावर नहीं आते, बाकी लगभग पूरा साल इसमें फ्लावर आते रहते हैं। और अगली वाइन है हमारी बेला की वाइन या मोगरा की वाइन। तो इसमें जैसे कई वैरायटी आती हैं, इसमें बुश वैरायटी आती है और बेला में जो है वाइन वैरायटी आती है। तो आप देख सकते हैं ये वाइन वाली वैरायटी है और ये काफ़ी बड़ी हो जाती है, लेकिन हम इसकी कटाई छटाई करते रहते हैं। और दोस्तों पॉट में बहुत ही ईज़िली चल जाती है। तो एक ये वाला हमारा वाइन है और एक ये वाली वाइन है। तो आप देखें इसकी भी वाइन कहाँ तक जा रही है और इसकी जितनी कटाई छटाई करते हैं उतने ज़्यादा इसमें फ्लावर आते हैं, वाइट कलर के फ्लावर आते हैं। और इनकी खुशबू तो शाम के टाइम बहुत ही बढ़िया और भीनी भीनी सी आती है। और दोस्तों मोगरा से तो जैसे साबुन बनाए जाते हैं, पाउडर परफ्यूम भी बनाए जाते हैं। बहुत सुंदर और बहुत हार्डी ये वाइन होती है। और अगली है टिकोमा की वाइन। तो इसमें बंच में फ्लावर आते हैं। हमारी इस वाइन में जो है ऑरेंज कलर के फ्लावर आते हैं। और दोस्तों बहुत हार्डी वाइन होती है और ये वाइन कटिंग से बहुत ही ईज़िली लग जाती है या फिर इसके जो है ब्रांच में ही रूट्स बन जाती हैं और फिर उस ब्रांच को अगर आप सॉइल के ऊपर रख दोगे तो वहीं इसका प्लांट बन जाता है। एक बार लगने के बाद में ये प्लांट कहीं भी हमारे गार्डन से नहीं जाता है। तो ये प्लांट हमारा जो है दूसरे पॉट में लगा हुआ था और उसमें तुलसी जी भी लगी हुई थी और वो पॉट है ना जो टूट गया था, तो हमने ये अब इस वाले पॉट में लगा दिया है। और पहले जो इस पॉट में लगा हुआ था वो पॉट भी छोटा था और उसमें कई और भी प्लांट लगे हुए थे। तो एक ये वाली वाइन तो थोड़ी सी ऐसी हो रही है जैसे चलेगी नहीं चलेगी, लेकिन ये वाली जो है वाइन अच्छे से ग्रो हो गई है। और अगली वाइन है हमारी बोवर की वाइन। तो बोवर की वाइन में बंच में फ्लावर आते हैं वाइट कलर के। फ़िलहाल इसमें फ्लावर नहीं आ रहे हैं, कभी होता है जब इसमें फ्लावर ना आए, वरना इसमें हमेशा ही फ्लावर आते हैं और बंच में फ्लावर आते हैं वाइट कलर के। बहुत हार्डी वाइन है, इसको लगाए कम से कम हमें तीन से चार साल हो गए हैं और इस पॉट में ही ये लगी हुई है और बहुत ही बढ़िया ग्रोथ कर रही है। तो हम इसकी टाइम टू टाइम जो है कटाई छटाई करते रहते हैं, इसलिए ये अच्छे से चल रही है। और दोस्तों, अगली वाइन है हमारी अपराजिता की वाइन। तो इसमें जैसे ब्लू कलर के और वाइट कलर के फ्लावर आते हैं, सिंगल पेटल आता है, मल्टी पेटल आता है और बहुत हार्डी ये वाइन होती है। तो दोस्तों, हमारी तो लास्ट ईयर की भी ये वाइन जो है दूसरे पॉट में लगी हुई है और ये तो हमने अभी लगाए हैं, कुछ दिनों पहले ही सीड जो है ग्रो किए थे। वैसे इस वाइन को लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस एक बार लगा दो और भूल जाओ, क्योंकि इसके सीड जहाँ भी गिरते हैं वहीं जो है प्लांट निकल आता है। इसमें फलियां आती हैं और वो फलियां जब पक जाती हैं तो उनके सीड गिर जाते हैं फलियों में से निकल निकल के, और वहीं प्लांट बन जाता है। और अगली वाइन है हमारी ये मॉर्निंग ग्लोरी की वाइन। तो मॉर्निंग ग्लोरी की वाइन भी आप देखें कितनी अच्छे से चल रही है और इसमें सुबह के टाइम फ्लावर आते हैं और जिस वक्त हम जो है टेरेस के ऊपर आते हैं तब तक तो इसके फ्लावर जो है बंद हो चुके होते हैं, क्योंकि सुबह हमें इतना टाइम नहीं मिलता कि छत पे आ जाएं और इसमें बहुत सुंदर फ्लावर आते हैं। और इसका तो हमने एक बार ही प्लांट लगाया था, उसके बाद हमने इसका कभी भी प्लांट नहीं लगाया। तो आप देखें कितने सारे इसके प्लांट हो रहे हैं। एक ये हैंगिंग बास्केट में लग रहा है और यहाँ पे आप देखें ये कितने सारे इसके प्लांट ग्रो हो गए हैं। और इस वाले पॉट में तो लास्ट ईयर से ही हमारी जो है ये वाली मॉर्निंग ग्लोरी की वाइन लगी हुई है। बहुत ही हार्डी ये वाइन होती है और सीड से अपने आप ही ग्रो हो जाती है। बस एक बार आप इसको लगा दें तो दोबारा कभी भी इसको लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और हमारे अधिकतर पॉट में जो है ये मॉर्निंग ग्लोरी के प्लांट तो लगे हुए हैं, वो भी सेल्फ सीडलिंग से, क्योंकि सीड इधर उधर गिर जाते हैं और वहीं प्लांट निकल भी आते हैं।
तो दोस्तों, हमने आपको ये दस तरह की वाइन बताई हैं। अगर आपके पास जैसे खाली ज़मीन नहीं है प्लांट लगाने के लिए तो आप पॉट में भी इन वाइन को लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरह से ये चल जाती है और फ्लावरिंग भी बहुत ही बढ़िया करती हैं। तो दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं। नमस्ते जी, धन्यवाद।